ओके, ये टेक्निक मेरी पर्सनल फेवरेट है। मेरे बिजनेस में ये टेक्निक मुझे बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। सबसे पहले बॉक्स में हम लिखेंगे वो काम जो हमारे लिए Important है एंड Urgent है। फिर दूसरे बॉक्स में हम लिखेंगे वो काम जो हमारे लिए Important तो है पर Urgent नहीं है। एंड वैसे ही तीसरे बॉक्स में हम लिखेंगे वो काम जो बहुत Urgent है पर हमें ज़रा भी Important नहीं। एंड लास्टली चौथे बॉक्स में हम वो काम लिखेंगे जो हमारे लिए Urgent भी नहीं है एंड Important भी नहीं है। अच्छा, आप खुद ही लॉजिकली सोचिए, वो काम जो आपके लिए Important है एंड Urgent है, वेल वो तो आपको खुद ही करना पड़ेगा, सो जस्ट डू इट। वो काम जो आपके लिए Important तो है पर Urgent नहीं है, पर आपको डेफिनेटली वो बाद में जाके करना पड़ेगा, तो शेड्यूल इट। वो काम जो आपको Urgent है पर ज़रा भी Important नहीं है, वेल वो वैसे काम है जो आप किसी और को डेलीगेट कर सकते हो, आप किसी और से करवा सकते हो। एंड लास्टली कुछ ऐसे काम रहेंगे जो आपके लिए Important भी नहीं है एंड Urgent भी नहीं है, उसको सिंपली करना डिलीट। एंड फ्रेंड्स, कौन सा काम आपके लिए Urgent and Important है वो आपको खुद ही डिसाइड करना पड़ेगा। वो बहुत ही सब्जेक्टिव चीज़ है। इसको ऐसे समझे, बहुत बार कोई काम हमें पसंद नहीं होगा, भले ही वो Important हो, तो हम उसे जानबूझ के Not Urgent की कैटेगरी में डाल देते हैं। एंड बहुत बार कोई काम हमें बहुत पसंद होगा पर उसकी ज़रा भी इंपॉर्टेंस या फिर अर्जेंसी नहीं होगी, तो हम उसे बहुत Urgent वाले कैटेगरी में डाल देते हैं, जस्ट बिकॉज हमें वो बहुत पसंद है वो काम। Well trust me friends, emotional होके कोई भी डिसीजन मत लेना। मेरा कहने का ये मतलब है कि चारों बॉक्सेस में काम डिवाइड करने से पहले आपको सिर्फ थोड़ी सी कॉमन सेंस यूज़ करनी है। इमोशनल बेसिस पे कोई भी काम को कोई भी बॉक्स में प्लेसिंग मत करना। आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर पाओगे कि कल से ही आप आपके 100% एफिशिएंसी लेवल पे पहुंचने वाले हो, बट येस, बेबी स्टेप्स आपको आज से ही लेने पड़ेंगे। Thank you.